है चलो शुरू करता है क्या कह रहा है कि गन जो है एक रेल रोड कार पे माउंटेड है कार का मास गन का मास अना शेल और ऑपरेटर जो हां बैटा है गाड़ी में सब मिला जो लागे कितना है फिफ्टीम है ठीक है और एक शेल का मास मतलब एक जो गोली है जो बंदूक से चले अब एक चीज़ फिर से देखो यहां पर फिर से यहां पर शब्दों में फसानी कोशिच की गई है कि विलास्टी आप दे शेल विद रस्पेक्ट तू गण लेकिन ब्रैकेट में जो टम दिया हुआ है यह बहुत इंपोर्टेंट है यहां ठीक है यही डिसाइड करेगा कि क्या है यहां टेक है इंप इंप से बीफोर फाइरिंगा थाया इस तुम नोग अच्छे से दिमाग में बिठा लो यह क्या है एस यह यूज़ पर इंप तो पित लो यह क्या है इस स्टेटमेंht का यूज़ आएगा यह क्वेश्ण सॉल पर ने मिंतिक है चलो तो बसक्षा इसका solution, simple जाहे, बहुत जाला दिपिकर्ट नहीं है, चलो, मेरा screen देखरा है सबको, बताओ, जालो, अब सबसे पहला देखो statement मने क्या लिखा है, सबसे पहला statement लिखा है, U is equal to 200 meter per second is not absolute, ठीक है, वो कैसा है, relative है, ठीक, बोलो, तो पहला case लेते हैं, पहला case लेते हैं, जब यह जो bullet है, bullet कितर गया, right हो, तो momentum कितना है, system पर बाहर से तो कोई force है, नहीं, friction को इग्णोर करने बोला है, आरे, friction को इग्नोर करने बोला है, यह तो बताओ, आ सबसक्र बोला है, friction को इग्णोर करने बोला, तो माँ लेते हैं कि पहला shot जो fire हिए, पहला shot जब fire हिए, तो यह बंदू की जो, जो अगली निकली गोली कि वेलवस्टी है स्मॉल वी ठीक है ये अच्छल वेलवस्टी है एल्टै विद रस्पेक्ट ग्राउंट ये ये थेंडे यह यह थाण रहे है आई वा समझ? U is equal to 200 meter per second is not with respect to ground. It is with respect to the gun. आई वा समझ? अच्च्च्छ वेलोस्टी जो है शल का वो मैने वी लिया. ये शल्ट में बहुत ही इंपर्ट है यहां पे. इस वी इस वी इस नॉट एकुल तो यू. इस वी इस वी इस अच्च्छ वेलोस्टी जशन. यस? क्लियर? तो मोमेंटम गंजाव करने के लिए जो बाकी का जो सिस्टम है. कार प्लस ऑपरेटर प्लस गान जो भी है यह सब पीछे जा रहा है कैपिडल वी से. क्योंकि हमको मोमेंटम कितना करना है? जीरो करना है. इनीचल मोमेंटम जीरो था तो फाइनल मोमेंटम भी जीरो ही रहेगा. है कि नहीं? बोरो. चलो. तो मोमेंटम गंजाव कर दिया हमने. मवी माइनस 49. मवी इस इकुछ आगया हमको. अब एक गोली निकल जाएगी तो मास कितना बचेगा? 49 M बचेगा ना? इसलिए आ रही है. B is equal to 49 B. ये देखो ये relation. चलो. अब अब ये statement देखो ज़रा ध्यान से. क्या लिखा है मैं? मैं इस statement को use करने की कोशिश कर रहा हूँ. ये जो दिया है ना? U is equal to 200 M per second. इसको use करने की कोशिश कर रहा हूँ मैं. ठीक है? देखो. Relative velocity क्या होती है? जैसे की velocity of shell with respect to gun. ठीक है? Is equal to क्या लिख होगे है? Velocity of shell with respect to ground. Minus velocity of gun with respect to ground. यही करोगे न? बोलो. यही लिखते है न? relative velocity. ऐसे ही लिखते हैं न? लेकिन question में क्या लिख रहा हूँ था? कि तुमको gun की velocity कौन सी लेनी है? गन की velocity लेनी है before firing the shot. गन मतलब कार्ट. कार्ट और गन जो है वो कार्ट पही लगा हुआ है न? तो गन और कार्ट की velocity से लेनी है. मतलब यह वाली जो velocity लेनी है before firing the shot. पहला shot fire करने से पहले यह velocity of gun with respect to ground क्या है? जीरो है क्या? बोलो. यानि की velocity of shell with respect to gun यह कितना दिया हुआ है? यह दिया हुआ तो 200. 200 मतलब U. है न? इससे हमको यह relation मिल रहा है. वलाश्टी अव शेल इकोल टू 200 I cap. U का वल्यू वालू 200. कोई दिक्कार यहाँ पर? बोलो. आगे बढ़े है? यह सर्व. चलो. आगे बढ़ता है है? तो चलो. आगे बढ़ता है है. तो चलो बढ़ता है है. तो चलो बढ़ता है है. तो चलो स्मॉल वी बाइप फॉर्टीनाइन. स्मॉल व कितना था? यहाँ अब यहां को आया है? यह वी शैल था, था, ना? ना? था जू लिसेतित्व में है? भी जो है, जो अब जो स्माल वी है? वो कितना था? बढ़ता है। अम वी दो कितना है? यू के बराबरी है ना? देखू small v is equal to u, यह अभी देखा रहा हमने, अभी आयगा ना, तो यह आ गया, चलो, अब second firing जब हो रहा है तब देखते हैं, ठीक है, second firing से पहले का situation यह, second firing से, second firing से पहले का situation यह, पूरा system जो है, वो पीछे की तरह जा रहा है, with velocity capital V, कोई दिकत यहाँ पर, चलो, अब देखते हैं, इस बार जो shell fire होगा, उसकी actual velocity, क्या मानते हैं, ठीक है, इस बार जो shell fire होगा, उसकी actual velocity क्या मानते हैं, बी डाश, ठीक है, चलो, फिर से वही relative velocity वाला concept इस्तेमाल कर लेते हैं, है ना, मतलब हमारा जो है, fire करने के, second fire से, जस्ट बाद, यह situation, जो shell गया, जो गोली गई, उसकी velocity है, V dash, है ना, और यह actual velocity है, इस V dash is the actual velocity of the shell after second firing, ठीक है, बट उसकी relative velocity कितनी है, relative velocity है, वही, यू, यू किता था, 200, वही relative velocity वाला फिर से मैं लिख रहा हूँ, ठीक है, relative velocity वाला मैं फिर से लिख रहा हूँ की, velocity of shell with respect to cart, is equal to, velocity of shell with respect to ground, minus velocity of cart with respect to ground, ठीक है, लेकिन यह cart with respect to ground वाली कौन सी velocity है, यह, यह before firing की velocity है, आई वह समझ, ठीक है, अब velocity of shell with respect to cart तो हमको पता है, यह कितना है, यह है, u i cap, मतलब 200 i cap, cart के respect में जो शेल की velocity है, वो 200 है, ठीक है, is equal to, velocity of shell with respect to ground, यह तो v dash लिया हमने, यह हमारा plus x है, ठीक है, actual velocity v dash है, minus, velocity of cart before firing ज्यान रहे है, यह minus v i cap है, जो कि cart firing से पहले, पीछे की तरफ जा रहा था, with the velocity capital V, कोई दिकत, अब एकदम सिंपल साथ चीज़ हो गया है, v dash की value क्या हो गई, मुझे देखो तो जरा बताओ, v dash की value क्या रही है, v dash की value आगी, u minus capital V, वो दिकत, अब linear momentum करतो, conserve, linear momentum conserve करना बहुत यह असान है, यह जो पूरा system था, firing के just पहले, इसका पूरे system का mass कितना था, 49 m, और यह पीछे जा रहा था, capital V से, और यह हमारा plus x axis है, यह जान रहे है, linear momentum conserve करते टाइम ना, यह direction, relation का बहुत ध्यान रखना, vector quantity है, उसको scalar की तरह मत treat करना, अना, plus minus sign proper देखके रखना उसको, समझ रहो, और capital V हमने पहले निकाला था, ना, u by 49, यह जान रहा है, minus of mu आ रहा है, capital V निकाला था, ना, u by 49 देखको, तो ऊपर, यह जान रहो, निकाला होगा, ता निकाला है, capital V हमने निकाला है, यह जो, तो वह यहाँ पे substitute कर दी, आमने, चिक है, तो initial momentum आ रहा है, minus of mu, चिक है, अब final momentum, final momentum क्या है, काट पीछे जाएगी V' से, और यह जो bullet है, वो जा रही है, के right में V' स्माल V' से, तो final momentum जब तुम यह वाले coordinate system में लिखोगे, हमने positive किदर लिया है, इधर ले रखा है, तो का लिखोगे, mV' minus, बचा हुआ मास कितना है, 48M, capital V', चलो, अब कुछ नहीं करना, इसको equate कर देना है, तो minus mu, initial momentum, यह है मेरा final momentum, proper sign के साथ, प्रॉपर coordinate system के अंदर, ओधिकत, आगे बढ़ते हैं, V' की value हमने, तिन लाली निकाली थी, small u minus capital V, यहाँ पर substitute करो, कुछ नहीं है, simple है, आजागा answer, यहां से V' कुछ नहीं है, 48M से divide कर दो आजागा, और capital V' की value डाल दो, u by 49, है ना, कुछ नहीं है, simple है, बाकी तो, कर लो, यह answer आजागा, u by 49 plus u by 48, u की value किनी है, 200, है कि नहीं, आया समझ में सबको,